दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों को पता ही है कि प्रभास की मच अवेटेड मूवी Kalki 2898 AD movie को लेकर आए दिन कोई ना कोई अपडेट्स आती रहती है। अगर इस पर वीडियोस डाला जाए तो हर रोज़ एक वीडियोस तो कंफर्म है कि चले ही जाएंगे। इतनी सारी अपडेट्स आती रहती है और ऑडियंस भी ये जानने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है कि आखिर Kalki को लेकर क्या चल रहा है। तो दोस्तों, Kalki मूवी का टीजर बहुत जल्द रिलीज़ होने वाला है, हम सभी को पता ही है। फिलहाल तो अभी हाल में Kalki का एक photo leak हुआ है जिसे लेकर बहुत ज़्यादा इस ये चीज़ वायरल हो रही है और ट्रेंड भी कर रही है कि Kalki का ये पोस्टर सच में सही है या फिर झूठा है। फिलहाल तो ये जो फोटो आया है वो काफ़ी डिफरेंट है, मतलब बहुत ज़्यादा यूनिक है, जिसे ऑडियंस भी देखकर काफ़ी हैरान है। वहीं अगर Kalki मूवी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों ये तीन पार्ट में बनने वाली है, जिसका एक एक पार्ट बहुत ज़्यादा यूनिक है, जिसमें पहले पार्ट में हमें प्रभास का तीन लुक देखने को मिलेगा। जैसे कि होता है ना बहुत सारी फिल्मों पर कि बहुत सारे लोगों पर अत्याचार होता है, कहानी यहीं से शुरुआत होती है, अत्याचार होता है, फिर उसके बाद कोई अवतार आते हैं उनकी, उनको बचाते हैं। तो Kalki में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है जिसमें टाइम ट्रेवल वाला भी सीन चलेगा, यानी कि पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर करके चलेगा। तो ये सारी चीज़ें देखना काफ़ी दिलचस्प हो रही है। वहीं बहुत सारे भाई लोगों का ये कहना है कि Kalki मूवी अपने ओपनिंग डे में लगभग तीन से चार करोड़, तीन सौ से चार सौ करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करेगी, यानी कि ओपनिंग डे में। तो मुझे ऐसा लगता है कि हो भी सकता है, क्योंकि ये अगर आदिपुरुष के जैसी मूवी ना निकले तो ज़्यादा बेटर होगी, क्योंकि आदिपुरुष को लेकर तो बहुत ज़्यादा हाइप बनी हुई थी। और तो और ये भी बोला जा रहा था कि ये बहुत बड़ी मूवी, हालांकि बड़ी मूवी भी थी, 600 करोड़ की मूवी थी। तो जब ये रिलीज़ हुई ना तो ऑडियंस को बिल्कुल भी ज़्यादा पसंद नहीं आई। तो अगर Kalki के बारे में बात की जाए तो Kalki के वीएफएक्स और इसके कंटेंट और स्टोरी पर ज़्यादा फोकस किया जाए, यानी कि सही से काम किया जाए, तो ये फिल्म 300 से 400 करोड़ का आराम से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर सकती है ओपनिंग डे में। लेकिन अगर मैं अपनी पर्सनल बात बताऊँ तो मुझे ऐसा लगता है कि ये मूवी अपने ओपनिंग डे में लगभग 200 करोड़ के आसपास तो कंफर्म है कमाई कर ही लेगी, क्योंकि जिस हिसाब से इस मूवी का बजट है और डिमांड भी Kalki को लेकर बहुत ज़्यादा हो रही है, हाइप तो देखने को ही मिल रही है, तो ये चीज़ें मतलब हो सकती हैं। 100 से 200 करोड़ तो कंफर्म कमा ही सकती है। फिलहाल आप खुद भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में बताकर कि Kalki मूवी अपने ओपनिंग डे में कितना कलेक्शन करेगी। वहीं अगर Kalki के टीज़र के बारे में बात करें तो दोस्तों Kalki मूवी का टीज़र 8 मार्च को आने वाला है, जिसको लेकर हम सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। हालांकि जब इसका टीज़र ट्रेलर रिलीज़ होगा तभी समझ में आ जाएगा कि Kalki अपने ओपनिंग डे में कितना ज़्यादा कलेक्शन करेगी। फिलहाल तो इस फिल्म की अगर स्टोरी के बारे में बात करें तो वही पहले भी मैंने आपको बता दिया है कि 6100 साल पुरानी इस फिल्म की स्टोरी इसमें, इस मूवी में दिखाई जाएगी, जिसमें प्रभास का तीन डिफरेंट लुक दिखाया जाएगा। बहुत सारे एक्टर्स का इस मूवी में कैमियो है। अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो ये बोल रहे थे कि Kalki मूवी में जूनियर एनटीआर का कैमियो है ही नहीं, उनका कैमियो है ही नहीं। तो मतलब कि ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मतलब Kalki मूवी में जूनियर एनटीआर का कैमियो है और ये चीज़ कंफर्म भी हो गया है कि इस मूवी में जो है जूनियर एनटीआर का कैमियो है, 100% नहीं 101% इस मूवी में जूनियर एनटीआर का कैमियो होने वाला है। फिलहाल तो ये फिल्म एक बहुत बड़ी मूवी है जो कि मार्वल्स को भी टक्कर देगी, पहले भी मैंने आप सब लोगों को बता दिया है। तो ये चीज़ ना देखना काफ़ी दिलचस्प होगा।
और अभी तो Kalki को लेकर और भी ज़्यादा डिमांड होती जा रही है क्योंकि इसका टीज़र भी रिलीज़ होने वाला है। टीज़र में ही देख लेते हैं ना किस हिसाब का टेक्नोलॉजी यूज़ किया जाएगा, वीएफएक्स यूज़ किया जाएगा। तो जैसे कि ब्रह्मास्त्र मूवी आई थी, हम सब लोगों ने देखा था, तो ब्रह्मास्त्र मूवी में तो बहुत सारे वीएफएक्स यूज़ किए गए थे जो कि काफ़ी बढ़िया भी थे और बहुत सारे लोग तो वीएफएक्स की वजह से उस फिल्म को ट्रोल भी कर रहे थे। तो Kalki मूवी के साथ ऐसा ना हो तो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। फिलहाल तो नाग अश्विन जैसा सोचे, अगर उस हिसाब से ये मूवी बन गई तो ये आराम से 1000 और 2000 तो कमा ही लेगी। वर्ल्ड वाइड की मैं बात कर रही हूँ क्योंकि ये एक बहुत बड़ी मूवी होने वाली है। और डार्लिंग प्रभास हैं, दीपिका पादुकोण हैं। दीपिका पादुकोण को लेकर तो और भी ज़्यादा मतलब एक देखा जाए तो पठान मूवी में जिस हिसाब का उनका रोल दिखाया गया था तो ऐसा इसमें भी है। और बड़े-बड़े नायक हैं, अमिताभ बच्चन हैं, कमल हासन हैं और भी बहुत सारे एक्टर्स इस मूवी में हैं। तो जाहिर सी बात है कि ये फिल्म कमाल तो पक्का करेगी अगर वीएफएक्स कंटेंट और स्टोरी बढ़िया रही तो। फिलहाल तो मैं इसके टीज़र को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। टीज़र भी बहुत जल्द रिलीज़ होने वाला है, जैसा कि मैंने आप सब लोगों को पहले ही बता दिया है कि 8 मार्च को इसका टीज़र आने वाला है। तो देखते हैं ना कि टीज़र में क्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों Kalki 2898 AD movie के टीज़र को देखने के लिए आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं, फटाफट कमेंट करके बताएं। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई बातचीत करनी हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।